आज से दो दिन बाद यानी कि तीन दिसंबर को पांच राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हुए हैं उनकी वोटिंग होगी, मतलब काउंटिंग वोटिंग की मतगणना होगी, नतीजे आएंगे। राजनीतिक दलों की धड़कनें बढ़ी हुई हैं, सत्ता सबको चाहिए, राजनीति का मूल मंत्र ही सत्ता हासिल करना हो गया है। और एक दिन पहले जो exit poll आए उन्होंने इन धड़कनों को और ज्यादा ही बढ़ा दिया है। और आप में, मुझ में, आम आदमी में अब जबरदस्त उत्सुकता है, कयासबाजी चल रही है, बहसें हो रही हैं, क्योंकि ऐसा अमूमन होता नहीं है। exit poll जो आंकड़े दिखाते हैं, देखिए एग्जैक्ट पोल तो होते नहीं है, जो वो कहते हैं वैसे ही नतीजे हमेशा नहीं आते, लेकिन एक ट्रेंड, एक इशारा, एक दिशा अमूमन पकड़ लेते हैं exit poll. सीटों का अंतर अलग हो जाता है, लेकिन किस दिशा में कौन सा राज्य जा रहा है यह बता दिया जाता है। लेकिन कल जो हुआ उसने असमंजस, कंफ्यूजन और बढ़ा दी। आशंकाओं का बाजार भी जोर पकड़ने लगा। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि Chhattisgarh की बात करें तो Chhattisgarh में कहा तो यह जा रहा है कि भाई exit poll जो कह रहे हैं Congress बढ़त में है, लेकिन अटक झटक रही है वहां पर बहुमत पाने को Congress अभी, BJP पीछे है, आ भी सकती है बहुमत में, लेकिन ज्यादा चांसेस वो Congress के हैं। Telangana में तमाम जो exit poll वो एक दिशा पकड़ते जरूर दिखे कि यहां पर केसीआर एमजीआर नहीं कर पाएंगे, लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे और BJP के बजाय Congress यहां पर सत्ता पर काबिज होती दिख रही है, वो Congress जिसने Telangana बनाया। लेकिन Madhya Pradesh, देश का दिल Madhya Pradesh, और उनकी टैगलाइन है एमपी गजब है, एमपी अजब है। तो जो exit poll आए वो अजब भी थे और गजब भी। दो exit poll ने तो दो तिहाई बहुमत दे दी, और किसे दी? BJP को। चुनाव से पहले तमाम जगह और ABP NEWS पर भी जितनी चर्चाएं हुई उसमें लगता यह था कि भाई Congress वहां पर सत्ता पर काबिज होगी।
जो सत्ता हथिया ली गई थी, चुरा ली गई थी, 2018 में भी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी Congress बनी थी, इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। लेकिन दो एग्जिट पोल्स ने दो तिहाई बहुमत BJP को दे दी, सात मंत्रियों को, सात सांसदों को, जिनमें तीन मंत्री थे, BJP ने उतार दिया मैदान में। शिवराज सिंह चौहान का चेहरा पेश नहीं किया तो भी 160 तक का आंकड़ा 230 में से। और कुछ चैनलों ने Congress को बढ़त दिखाई तो सर थोड़ा चकराने लगा, और सर चकरा ही रहा था कि Rajasthan में ऊंट की सवारी भी करनी पड़ गई सभी को। हिचकोले वाले exit poll सामने आए, टू क्लोज टू कॉल, जहां BJP को बढ़त मिलती दिख रही थी कि भाई BJP आगे है, यह एक जनरल ओपिनियन था पिछले कुछ हफ्तों महीनों का, वहां Congress बढ़त में दिखी, लेकिन बहुमत के आंकड़े को बस छू मात्र पा रही थी। तो ऐसे में जरूरी हो जाता है exit poll, वो अपने आप में एक साइंस है, वो उनकी एक्सपर्टीज का एरिया है जो पोलस्टर्स हैं, पर जो देश के वरिष्ठ पत्रकार हैं, आज हमने सोचा कि उनको बुलाया जाए, लगातार था लेते आए हैं, असीम तजर्बा भी है, तो वो क्या कहते हैं इन एग्जिट पोल्स के बारे में भी और उनका खुद का आकलन क्या है। तो आज मेरे साथ विजय त्रिवेदी वरिष्ठ पत्रकार हैं, दबंग दिबांग वो चर्चा में जुड़ चुके हैं, अभय दुबे जाने माने राजनीतिक विश्लेषक हैं, स्मिता प्रकाश किसी परिचय की मोहताज नहीं है, एएनआई की मुखिया हैं, उनकी संपादक हैं, और वरिष्ठ पत्रकार अभिज्ञान प्रकाश भी इस चर्चा में जुड़ चुके हैं। और यहां पर मैं आपको बता दूं, ये 200 साल से ज्यादा का तजुर्बा है पत्रकारिता का, इसमें सबसे कम मुझे है, सबसे नादान दरअसल अज्ञानी मैं ही हूं, मेरे 25 साल पूरे हो चुके हैं, तो आप गणित लगा लीजिए, 200 साल से ऊपर का ये तजुर्बा है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।